गुड मॉर्निंग बच्चों। आपने एक वीडियो में देखा don't give up जो आपका लेसन वन है इंग्लिश की बुक rainbow का don't give up lesson one में, उसको अब मैंने पढ़ना सिखाया है कि वो poem कैसे पढ़ते हैं। दूसरा वीडियो मैंने बताया जिसमें आपको इस poem का एक्सप्लेनेशन दिया, एक्सप्लेन किया कि इस poem में क्या बताया गया है, इस poem के माध्यम से जो राइटर है, जो कवि है, वो क्या बताना चाह रहा है, ठीक है। और ये तीसरा वीडियो जो है इसमें मैं इस चैप्टर का जो है क्वेश्चन आंसर, प्रश्न उत्तर बताऊंगी, ठीक है। आप उसको देखिए और उसको अपनी कॉपी में नोट करिए और उसको लर्न करिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, where are the children going? बच्चे कहाँ जा रहे हैं? आपने poem में देखा कि बच्चे कहाँ जा रहे थे, बच्चे माउंटेन पर जा रहे थे ना, तो the children are going to the mountain. Next question है, what does the word mountain mean in the poem? इस poem में माउंटेन का मतलब क्या था? What does the word mountain mean in the poem? इस poem में माउंटेन का मतलब क्या है? तो मैंने आपको बताया था माउंटेन का मतलब क्या है, जीवन की कठिनाइयों से है। तो इसका आंसर है the word mountain means problems of life in the poem. And next question में कुछ फिल इन the blanks है जिसमें लिखा है complete the lines, lines incomplete है उसको कंप्लीट करना है। तो नंबर वन में लिखा है some are big and, poem में क्या पढ़ा था, some are big and some are small. तो जो स्पेस है वहाँ पे मैंने फिल किया है सम आर स्मॉल। जो जीवन की कठिनाइयाँ हैं वो क्या हैं, कुछ बिग हैं और कुछ स्मॉल हैं। जैसे कि हमारे पर्वत जो है, माउंटेन जो है, कुछ बिग हैं और कुछ स्मॉल है। उसी तरीके से हमारे जीवन में जो कठिनाइयाँ हैं वो भी सम आर बिग, कुछ बिग हैं और कुछ एंड सम आर स्मॉल, कुछ स्मॉल हैं। नेक्स्ट है you can make it to the top. मैंने बताया था ना, अगर हम लोग अपनी कठिनाइयों से, कठिनाइयों से, कठिनाइयों के लिए प्रयास करते रहेंगे, उसके लिए जीवन में संघर्ष करते रहेंगे, जो कुछ हम हासिल करना चाहते हैं उसके लिए प्रयास करते रहेंगे, मेहनत करते रहेंगे, तो क्या करेंगे, जो चीज़ हम पाना चाहते हैं उसको पा सकेंगे और ऊंचाइयों पर पहुंच सकेंगे। जैसे बच्चे माउंटेन पे चढ़ रहे थे और लास्ट में क्या वो माउंटेन पे चढ़ गए, तो you can make it to the top. तो यहाँ क्या भरेंगे, to the top. Next question है what do you learn from the poem? इस poem से आप क्या सीखते हैं, आपको क्या शिक्षा मिलती है? तो we learn not to give up in this poem. इस poem में हम सीखते हैं कि प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए।
Poem में यही सिखाया गया कि पोएम में कभी भी प्रयास जो है जीवन में जो भी चीज़ हम पाना चाहते हैं उसके लिए प्रयास नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे बच्चे पहाड़ पे चढ़ रहे थे, माउंटेन पे चढ़ रहे थे, तो वो भी प्रयास कर रहे थे, प्रयास करते करते वो माउंटेन पे चढ़ गए। उसी तरीके से हमको जीवन में कभी भी हार नहीं मानना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए। अगर हम प्रयास करते रहेंगे तो कभी भी असफल नहीं होंगे, जो पाना चाहते होंगे वो पा जाएंगे। ठीक है, यही हमको इस पोएम से शिक्षा मिलती है।